Welcome बच्चों to the mind map series. बेटा इस सीरीज में हम लोग फिजिक्स के कुछ चैप्टर को उठाएंगे और उनको फास्ट रिवाइज करने की कोशिश करेंगे थ्रू द mind maps. बच्चों आज हम लोगों ने टॉपिक उठाया है Photoelectric Effect का, फोटॉन्स का, डी ब्रोगली वेवलेंथ का। इस सीरीज का जो मेन एम है वो ये कि एग्जाम से पहले आपको अगर फास्ट रिवीजन करना है तो अगर आप अपने नोट्स के जरिए पढ़ोगे तब तो बहुत सारी कॉपीज भर गई होंगी, उससे करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो अगर आप mind maps को बना लेते हो तो उसके जरिए आप कई बार रिवाइज कर सकते हो और आप जितना ज़्यादा रिवीजन करते हो उतना ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट होता है और वो कॉन्फिडेंस आपके एग्जाम में दिखाई देता है। बच्चों इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और इसका एक पीडीएफ फॉर्म में आपको physics moonshot का जो Telegram channel है उस पर भी मिल जाएगा। ठीक है, लेट्स बिगिन। बच्चों स्टार्ट करते हैं फोटॉन से। फोटॉन आप ये जानते हो लाइट के पार्टिकल को आप फोटॉन बोलते हो, वो लाइट की स्पीड से यानी थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड से चलता है किसमें, वैक्यूम में। फोटॉन का जो रेस्ट मास होता है, मतलब अगर वो फोटॉन रुका हुआ है तो उसका मास ज़ीरो और अगर वो मूव कर रहा है तो H F by C square, Planck's constant, frequency C square, यानी E equal to M C square और E equal to H F, उससे ये फॉर्मूला निकाला गया है moving mass of the photon. Photon की फ्रीक्वेंसी अगर एफ है तो फोटॉन की एनर्जी, फोटॉन की एनर्जी वो होगी H F that is H C by lambda. और अगर आप क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट की बात करते हो, यानी अगर आ, कोई लाइट सोर्स है तो उससे जो इंटेंसिटी बाहर मिल रही होगी वो फोटॉन की एनर्जी का इंटीग्रल मल्टीपल होगी। ये है quantum theory that is energy of light, ये है एनर्जी ऑफ फोटॉन, ये है नंबर ऑफ फोटॉन्स, मतलब कितने फोटॉन्स उसमें गिर रहे हैं या कितने फोटॉन उस लाइट सोर्स से निकल रहे हैं। लाइट का या फोटॉन का जो मोमेंटम होता है वो एच बाई लैम्डा और ये ई बाई सी, ये बच्चों ये formula H C by lambda से ही आ रहा है, E equal to H C by lambda, ये उसी फॉर्मूले से आ रहा है, यानी जो फोटॉन का जो मोमेंटम होता है वो इस फॉर्मूले से मिल जाएगा। ऑब्वियसली बच्चों जो बात हो रही है वो मूविंग फोटॉन की हो रही है। बेटा ये जो सीरीज़ है इसका आपको बेस्ट बेनिफिट तब मिलेगा जैसे जब आपने नोट्स से पहले तो शॉर्ट नोट्स बना लो और उसके बाद फिर जब आप माइंड मैप पे जाओगे तो आपको इसका ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। ये बेसिकली हम लोग रिवीजन पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो अगर आप पहले अपनी कॉपीज़ को, अपने कंसेप्ट्स को रिवाइज करके तब करोगे इसको तो आपको इसका ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। बच्चों ये फॉर्मूला कहाँ का है? ये है जब कोई फोटॉन गिरता है किसी मटेरियल पार्टिकल पर। इनफैक्ट फोटॉन के साथ ही होता है कि जब वो किसी मटेरियल पार्टिकल पे जाके टकराता है तो वो वहाँ पर फोर्स इंपार्ट करता है। इनफैक्ट वहाँ पे मोमेंटम का जो चेंज होता है वो भी है, वहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी प्रिंसिपल वो भी वैलिड होता है। तो फोटॉन जब किसी मटेरियल पार्टिकल पे टकराता है तो वो फोर्स एग्जर्ट करता है। तो ये फॉर्मूला कब चलता है? जब वो फोटॉन पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए उसमें। ये क्या है? वाटेज, यानी अगर 100 वाट का लाइट सोर्स है तो ये आप 100 लोगे और ये वेलोसिटी ऑफ लाइट है।
ये फॉर्मूला कब चलता है? जब फोटोन टकरा करके वापस आ जाए। बच्चों ये कंसेप्ट काफ़ी हद तक जो कोलिजन वाला कंसेप्ट होता है कि कोई बॉल अगर जाके दीवार पे टकराए और टकरा करके वापस लौटे तो मोमेंटम का चेंज डबल, तो फोर्स जो लगती है वो डबल, और अगर वो टकरा करके बस वहीं गिर गया तो मोमेंटम का चेंज सिर्फ एम इंटू we का हुआ, तो फोर्स अगर रिफ्लेक्ट होके आ रही थी बॉडी तो उसके कंपैरिजन में कम हो जाती है, हाफ हो जाती है। और अगर यही फोटोन बच्चों तिरछा गिराया गया तो भी आप इसको अपने आप कर लेना। कैसे? ये टकरा करके अगर ऐसे लौट रहा है तो वेलोसिटी का या कह लो मोमेंटम का वो कंपोनेंट लोगे जो कि सरफेस के परपेंडिकुलर होगा। वैसे इन दोनों फॉर्मूले की अगर बात करें तो ये आप चलाओगे जब वो एब्जॉर्ब हो रहा हो पूरी तरह से, इसे आप चलाओगे जब वो रिफ्लेक्ट हो रहा हो, टकरा के वापस लौट रहा हो। Photoelectric effect, बच्चों Photoelectric Effect कहता है कि अगर हम अल्ट्रावायलेट लाइट बीम को किसी फोटो सेंसिटिव मटेरियल या कह लें किसी मटेरियल मेटल पर गिराएँ और उसके पास सफिशिएंट एनर्जी हो, बच्चों Photoelectric Effect लाइट का जो क्वांटम नेचर है, लाइट का जो पार्टिकल नेचर है, उसको भी जस्टिफाई करता है। आपको ये पता है कि लाइट के डुअल बिहेवियर हैं, कुछ प्रॉपर्टीज़ उसकी वेव से एक्सप्लेन होती हैं और कुछ उसकी फुट जो पार्टिकल थ्योरी है उससे एक्सप्लेन होती हैं। वेव से जैसे आप कह सकते हो इंटरफेरेंस हो गया, डिफ्रैक्शन हो गया एंड सो ऑन। तो ये है फोटॉन की एनर्जी, ये है उसका वर्क फंक्शन और ये kinetic energy maximum. Kinetic energy maximum का मतलब ये हो गया कि अगर एक एग्जांपल के लिए आपने 10 जूल का फोटॉन गिराया और 6 जूल का वर्क फंक्शन था, what is work function? Minimum energy required to take an electron from the metal surface. तो अगर 6 जूल की एनर्जी लग गई निकालने में तो इसका मतलब 10 माइनस सिक्स, फोर जूल से ज़्यादा kinetic energy of photo electron नहीं हो सकता। बेटा फोटो इलेक्ट्रॉन इसको बोलते हैं, यानी जो फोटोन की मदद से इलेक्ट्रॉन बाहर आया, ये उसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है। ये फॉर्मूला जैसे वर्क फंक्शन का एच एफ नॉट, यानी ये threshold wave frequency, threshold wavelength, मतलब आप कितने का फोटोन गिराओगे कम से कम उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा उसका वेवलेंथ क्या होना चाहिए। बेटा फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में अपोजिट रिलेशन है, तो कितने का आप एनर्जी ऑफ फोटोन गिरा रहे हो ताकि वो जस्ट इलेक्ट्रॉन को बाहर खींच सके, तो वो वर्क फंक्शन कहलाएगा। फ्रीक्वेंसी के टर्म्स में ऐसे लिखोगे और वेवलेंथ के टर्म्स में ऐसे लिखोगे। काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन स्टॉपिंग पोटेंशियल के साथ है। बेटा स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या चीज़ हुई कि आप कम से कम जो सामने कलेक्टर प्लेट है, मतलब एक पर जैसे आप फोटोन को गिराते हो वहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकला और वो इलेक्ट्रॉन सामने वाली प्लेट पर आता है तो सर्किट कंप्लीट हो जाता है और आपको आउटर सर्किट में करंट मिलने लगता है। बच्चों जैसा मैंने पहले भी कहा, इस सीरीज़ का जो एम होगा वो फास्ट रिवीजन का होगा, तो ये बहुत हेल्पफुल उन बच्चों के लिए नहीं हो पाएगी जिनका ये सब कंसेप्ट बिल्कुल वीक है या जो अभी फर्स्ट टाइम इसको पढ़ रहे हैं, उनके लिए ये सीरीज़ उतना हेल्पफुल नहीं होगी। ये स्पेशली उन बच्चों के लिए हेल्पफुल है जिन्होंने पहले पढ़ा हुआ है और वो फास्ट रिवीजन करना चाहते हैं। ठीक है, तो बच्चों अगर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो तो लो, अदरवाइज कोई बात नहीं, आप physics moonshot का जो Telegram channel है उस पर चले जाना, आपको इसका, इस पूरे बोर्ड का जो पीडीएफ है वो आपको उसमें मिल जाएगा।
तो बेटा स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है कि आप जो सामने वाली जो कलेक्टर प्लेट है उस पर वो नेगेटिव पोटेंशियल लगाओ ताकि जो मोस्ट एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन जो निकला है मेटल प्लेट से वो भी सामने वाली प्लेट पर यानी कलेक्टर प्लेट पर ना पहुंच पाए। इसलिए आप उसको अप, अपोज करते हुए स्टॉपिंग पोटेंशियल हमेशा नेगेटिव होता है। बेटा स्टॉपिंग पोटेंशियल का संबंध हमेशा काइनेटिक एनर्जी से होता है, यानी जितनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी लेके इलेक्ट्रॉन निकल रहा होगा उतना ज़्यादा आपको अपोजिट पोटेंशियल लगाना पड़ेगा। बच्चों एच सी की वैल्यू 1242 इलेक्ट्रॉन वोल्ट नैनोमीटर, क्योंकि modern physics में इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक ज़्यादा कन्वीनियंट यूनिट है, जैसे मैकेनिक्स में जूल, थर्मोमेट्री में कैलोरीमेट्री में कैलोरीज, तो यहाँ पे यानी modern physics में आपको इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक ज़्यादा कन्वीनियंट यूनिट मिलती है। तो एच सी की वैल्यू 1242 इलेक्ट्रॉन वोल्ट नैनोमीटर। बेटा इसका ध्यान देना, आप जब ये फॉर्मूला बैठाओगे, जैसे अगर आपको फोटॉन की एनर्जी निकालनी पड़ी या आपको वर्क फंक्शन निकालना पड़ा व्हाटएवर, तो एच सी की वैल्यू को आप रखोगे 1242, लेकिन ध्यान रखना उस केस में वेवलेंथ आप रखोगे नैनोमीटर में, यानी 10 की पावर माइनस नाइन मीटर में। बच्चों ये जो ग्राफ है ये क्या है, ये जो सामने जैसे emitter plate, collector plate, light जाकर गिरी, वहाँ से एनर्जी उसने दिया फोटोन ने, तो इलेक्ट्रॉन बाहर आया, सामने वाली प्लेट पर आया। तो ये स्टॉपिंग पोटेंशियल, इसका मतलब इतना आप लगा दोगे तो करंट बिल्कुल बंद हो जाएगा। इसका मतलब जो मोस्ट एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन था उसको भी आप रोक दोगे। अगर आप स्टॉपिंग, स्टॉपिंग पोटेंशियल मान लो आया है माइनस टेन वोल्ट, यानी माइनस टेन वोल्ट पर इलेक्ट्रॉन को आप पूरी तरह रोक दोगे। लेकिन अगर आपने माइनस टेन से टेन से कम लिया, माइनस सेवन माइनस एट लिया, तो कुछ ना कुछ करंट मिलता जाएगा, मिलता जाएगा, करंट बढ़ता जाएगा। इनफैक्ट वो जो एमिटर प्लेट होती है जहाँ से कि फोटॉन गिरा करके आप इलेक्ट्रॉन बाहर ले रहे हो, वहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्लाउड, एक स्पेस चार्ज वो डेवलप हो जाता है, और जैसे जैसे आप पोटेंशियल को बढ़ाते चले जाते हो वो स्पेस चार्ज क्लियर होता चला जाता है, और एक समय ऐसा आता है जबकि करंट सेचुरेट कर जाता है। तो ये पोटेंशियल एक, एक बार जो करंट सेचुरेट हो गया उसके बाद आप कितना भी बढ़ाते चले जाओ करंट की वैल्यू पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बात अंडरस्टूड है कि जो फ्रिक्वेंसी आप फोटॉन की यूज़ करोगे वो थ्रेशोल्ड से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने वो नहीं दिया तब तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा ही नहीं, और जब वो निकलेगा नहीं तो फिर सामने खींचने का कोई मतलब ही नहीं बनता। ठीक है, तो यहाँ से लेकर के इस जगह तक स्पेस चार्ज या जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड होता है वो क्लियर हो रहा होता है, उसके बाद फिर वो करंट जाके सेचुरेट हो जाता है। बच्चों इस पर अभी हम लोग बाद में आते हैं। अब ये ग्राफ क्या बताता है कि अगर हमने दो अलग-अलग केस के फोटॉन्स लिए, ठीक है, और उनकी फ्रीक्वेंसी हमने बढ़ा दिया, लेकिन हमने इसमें क्या किया है, हमने इसमें इंटेंसिटी को सेम रखा है, यानी इंटेंसिटी को यहाँ लिख लेते हैं कांस्टेंट है।
इंटेंसिटी कांस्टेंट होने का मतलब बच्चों क्या निकला कि आप जो फोटॉन्स गिरा रहे हो उसकी जो संख्या है, मतलब आप 10 फोटॉन गिरा रहे थे, आप 1000 फोटॉन गिरा रहे थे, तो फोटॉन की जो संख्या है वो आपने फिक्स कर दी है। अब आपने क्या किया कि फोटॉन की फ्रिक्वेंसी को बढ़ाया। तो बच्चों यहाँ पे ध्यान दो, फोटॉन की फ्रिक्वेंसी बढ़ने का मतलब हुआ कि एक फोटॉन की एनर्जी बढ़ी, ठीक, नंबर ऑफ फोटॉन्स नहीं। अगर आप नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाओगे तो उसका संबंध होता है करंट के साथ। जितने ज़्यादा फोटॉन्स आप गिराओगे थ्रेशोल्ड से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी के, तो जितने ज़्यादा फोटॉन गिराओगे उतने ज़्यादा आपको बाहर इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे, उतना ज़्यादा करंट मिलेगा। लेकिन अगर आप फोटॉन की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा रहे हो तो उसका जो संबंध होगा वो स्टॉपिंग पोटेंशियल के साथ होगा। यानी पहले जो इलेक्ट्रॉन निकल रहा था, फॉर एग्जांपल अगर वो 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी लेके निकल रहा था और आपने फोटॉन की एनर्जी बढ़ा दी तो अब वो 7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी लेके चल रहा है, तो आपको स्टॉपिंग पोटेंशियल ज़्यादा लगाना पड़ गया उसको रोकने के लिए। स्टॉपिंग पोटेंशियल फिर वही बात है कि वो सामने जो कलेक्टर प्लेट है वहाँ पे इलेक्ट्रॉन को ना पहुँचने दे। तो लेकिन अगर इंटेंसिटी कांस्टेंट है तो आप देखोगे फाइनली जाकर के जो सैचुरेशन करंट है वो सेम हो जाता है। मतलब फ्रिक्वेंसी का संबंध है किसके साथ? फ्रिक्वेंसी का संबंध है काइनेटिक एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू के साथ और स्टॉपिंग पोटेंशियल के साथ। इंटेंसिटी यानी नंबर ऑफ फोटॉन्स का संबंध किससे है? करंट के साथ, करंट की सैचुरेशन वैल्यू के साथ। तो ये ग्राफ हो गया, मतलब फ्रिक्वेंसी अगर आपने बढ़ाया तो स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ गया, लेकिन जो ग्राफ का जो सैचुरेशन करंट वैल्यू है वो सेम मिलेगा। इस केस में आपने क्या किया, फ्रिक्वेंसी थ्रेशोल्ड से ज़्यादा ली, लेकिन अब आप इंटेंसिटी बढ़ा रहे हो। बेटा दोनों ग्राफ के बीच का डिफरेंस, अब आप इंटेंसिटी बढ़ा रहे हो, उसका मतलब पहले आप 10 फोटोन गिरा रहे थे तो अब आप 50 फोटोन गिरा रहे हो, अब आप 100 फोटोन गिरा रहे हो। तो आप देख सकते हो स्टॉपिंग पोटेंशियल फिक्स हो गया क्योंकि आपने फ्रीक्वेंसी को फिक्स किया हुआ है, स्टॉपिंग पोटेंशियल फिक्स हो गया, लेकिन आपने फोटोन की संख्या बढ़ाई थी तो इंटेंसिटी बढ़ने के कारण जो सैचुरेशन करंट है वो बढ़ गया। बात फिर घूम फिर के वही आती है कि जो इंटेंसिटी है यानी नंबर ऑफ फोटॉन्स, उसका रिलेशन है सैचुरेशन करंट के साथ, और जो स्टॉपिंग पोटेंशियल या काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है उसका रिलेशन है फ्रीक्वेंसी के साथ। ठीक है, तो अगर आपने फ्रीक्वेंसी को रखा और इसको कांस्टेंट रख लिया और नंबर ऑफ फोटॉन्स आपने बढ़ा दिए तो आप ये देखोगे कि जो सैचुरेशन करंट है वो बढ़ गया। ठीक, तो ये इसका ग्राफ ने बताया, बाकी यहाँ पे सेम हो गया। आपने देखा यहाँ ये अलग था लेकिन यहाँ सेम था सैचुरेशन में, यहाँ ये या इस जगह पे स्टॉपिंग पोटेंशियल पे सेम है, सैचुरेशन करंट पे डिफरेंट है। इंटेंसिटी का करंट के साथ ग्राफ, बेटा जितना ज़्यादा आप फोटोन की संख्या बढ़ाते चले जाओगे, अंडरस्टूड है। अब ये बात यहाँ पर अंडरस्टूड है कि जो आप फ्रिक्वेंसी ले रहे हो वो थ्रेशोल्ड से ज़्यादा है, ये अंडरस्टूड है, क्योंकि अगर आपने उससे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी नहीं लिया तब तो फोटोन बाहर, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल ही नहीं पाएगा और बाहर फिर करंट का सवाल ही नहीं। तो अगर इंटेंसिटी आपने ज़्यादा लिया, जैसे जैसे आप बढ़ाते चले गए तो इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती चली गई और आपको करंट भी लीनियरली इंक्रीज करता मिल गया। मतलब जितने ज़्यादा फोटॉन्स आप गिराओगे उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, उतना ज़्यादा आपको बाहर करंट मिलेगा। ठीक है बच्चों, इसको आप फटाफट रिवाइज करते अपने पॉइंट्स को नोट भी करते जाना, और ये आप चाहो तो इसका प्रिंट आउट लेकर के अपने पास में आप रख सकते हो फॉर माइंड मैप। और जैसे ये माइंड मैप आपके लिए या ये सीरीज़ कितनी हेल्पफुल है बेटा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताओ, ताकि नेक्स्ट टॉपिक कौन सा लेना है ये पता हो और ये आपको हेल्प कर भी रही है सीरीज़ या नहीं ये पता चल सके, तो उसमें ज़रूर लिख के बताना। बच्चों ये जो रिलेशन आई, ये वाला जो रिलेशन आया वो यहाँ से आ रहा है। आप जब फाई की वैल्यू रख दोगे ये एच सी बाई लैम्डा और ऐसे, तो ये वैल्यू यहाँ से निकल आई स्टॉपिंग पोटेंशियल की, ये के एम की वैल्यू यहाँ से रख दिया गया। तो इसी इक्वेशन को लिखने का एक ये तरीका है। अब जब आप प्लॉट करते हो स्टॉपिंग पोटेंशियल का ग्राफ फ्रीक्वेंसी के साथ या कह सकते हैं वन बाई लैम्डा के साथ, तो ये स्ट्रेट लाइन आया। आप देख सकते हो बाकी इसमें सब कांस्टेंट है, एच ई फाई मेटल पे डिपेंड कर जाएगा, ई अगेन इलेक्ट्रॉनिक चार्ज। तो अगर आप स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच का ग्राफ खींचो तो आप ये देखते हो कि वो एक पॉजिटिव स्लोप का ग्राफ है लेकिन निगेटिव इंटरसेप्ट का। ये इंटरसेप्ट कितना ज़्यादा होगा ये डिपेंड करेगा मेटल पे, लेकिन अगर स्लोप की बात की जाए तो ये इंडिपेंडेंट ऑफ मेटल हो जाएगा। बच्चों ये अगर आप जैसे किसी आपने एक मेटल को लिया होता मेटल ए और एक मेटल बी लिया होता, तो जिसका वर्क फंक्शन ज़्यादा होगा तो उसका ये इंटरसेप्ट ज़्यादा होगा, लेकिन जहाँ तक स्लोप की बात है वो सेम होगा और स्लोप किसके बराबर हो जाएगा, एच बाई ई के बराबर। यानी जब आप वी एस और एफ का ग्राफ या वी एस और वन बाई लैम्डा का ग्राफ खींचोगे तो उसका जो स्लोप होगा बेटा वो मेटल से इंडिपेंडेंट होगा। ये अगर आप एक मेटल लिया होता दूसरा मेटल लेता तो आप तो लेते तो वो पैरेलल ग्राफ आता। हाँ, इंटरसेप्ट अलग हो जाता है, इंटरसेप्ट जिसका फाई ज़्यादा होता उसका इंटरसेप्ट ज़्यादा होता। अब इसके बाद बेटा यहाँ आते हैं, अगर एग्जामिनर आपसे ये कहे कि लाइट सोर्स को, लाइट सोर्स पॉइंट नेचर का है और आप डिस्टेंस उसका डबल कर दो, इस पर कई बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो अगर लाइट सोर्स को आपने डबल डिस्टेंस पे कर दिया तो इंटेंसिटी वन बाई फोर हो जाएगी, यानी इंटेंसिटी वन बाई फोर, और इंटेंसिटी वन बाई फोर होने का मतलब हुआ कि जो करंट है वो वन बाई फोर हो जाएगा, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल चाहे काइनेटिक एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब इंटेंसिटी अगर पॉइंट सोर्स का है एग्जामिनर तो आप उसको डिस्टेंस डबल करने पर वन बाई फोर कर लोगे। अगर सिलेंड्रिकल सोर्स बोले तो वन बाई आर यानी आर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, यानी अगर आपने डबल किया तो इंटेंसिटी विल बिकम हाफ। लेकिन डबल कर देने से, सेपरेशन डबल कर देने से, ट्रिपल कर देने से फोटॉन की संख्या जो वहाँ पहुँच रही है, इंटेंसिटी जो पहुँच रही है, उस पर तो असर होगा, लेकिन ना काइनेटिक एनर्जी बदलेगी ना स्टॉपिंग पोटेंशियल बदलेगा। तो बेटा इस पर कई बार क्वेश्चन आए, इसको ध्यान देना। डी ब्रॉगली वेवलेंथ यानी डुअल मैटर या डुअल जो करेक्टर है उसको रिप्रेजेंट करता है कि कोई अगर सब एटॉमिक पार्टिकल है तो उसके पास वेव नेचर भी है और पार्टिकल नेचर भी है, तो उसकी फ्रिक्वेंसी, उसका wavelength, de Broglie wavelength lambda equal to H by P. अगर ध्यान से देखो तो यही फॉर्मूला तो यहाँ भी था, तो ये हो गया मोमेंटम, और मोमेंटम को बेटा आप काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में लिख सकते हो रूट टू एम के, ठीक है ना, के को हाफ एम वी स्क्वायर लिखोगे तो यही फॉर्मूला आ जाएगा। तो इसी को लिखने का एक तरीका ये हो सकता है। एक तरीका ये हो सकता है अगर आप काइनेटिक एनर्जी को लिख दो ई इंटू वी, ये कहाँ से आ रहा है, वर्क एनर्जी थ्योरम से, kinetic energy, kinetic energy work के बराबर, और अगर आप इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के हिसाब से देखो तो वर्क पर यूनिट चार्ज, यही तो पोटेंशियल डिफरेंस होता है। तो आप वर्क को लिख सकते हो पोटेंशियल डिफरेंस इंटू चार्ज, तो आपने के को सब्स्टिट्यूट किया है ई इंटू वी। बेटा इसी को लिखने का एक तरीका ये एच है, इसको ध्यान देना, ये एच है। एक तरीका इसको लिखने का, काइनेटिक एनर्जी को ही अगर आप गैस के टर्म्स में बात करते हो तो वो थ्री बाई टू के टी होता है। अगर आप गैस मॉलिक्यूल के टर्म्स में बात करते हो, बेटा ये ध्यान देना, यहाँ ये काइनेटिक एनर्जी है, ये के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है। ये क्या किया है आपने, काइनेटिक एनर्जी को थ्री बाई टू के टी पुट किया है, थ्री बाई टू के टी, तो थ्री बाई टू के टी तो टू से टू कट गया और वो फॉर्मूला आ गया। तो ये गैस मॉलिक्यूल्स वाले टर्म्स में कहा आपने, तो यानी ये फॉर्मूला इतने तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। अब बच्चों जब आप इसका लॉग लेकर के ग्राफ बनाते हो, log of de Broglie wavelength and log of kinetic energy, kinetic energy, तो आपको ये एक ऐसा ग्राफ मिलता है लीनियर। ये कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। तो बेटा ये हम लोगों ने फटाफट फोटॉन Photoelectric Effect को रिवाइज किया। इस सीरीज़ का एम भी ये है कि हम लोग क्विक रिवीजन करें, फास्ट रिवीजन करें, ताकि कम टाइम में हम ज़्यादा यूज़ कर सकें। बच्चों अब इसका आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कौन सा टॉपिक आपको नेक्स्ट चाहिए, इससे आपको क्या बेनिफिट मिल रहा है। बच्चों और जैसा आप जानते हो physics moonshot का जो ऐप है उस पर पूरे फिजिक्स के टेस्ट पड़े हुए हैं, complete chapter wise free of cost. आप जा करके उन टेस्ट को दे सकते हो। Physics moonshot का जो ऐप का लिंक है वो इस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको डाउनलोड कर लो और उस पर आप जब जाओगे थ्री लाइंस पर तो वहाँ आपको फ्री टेस्ट मिलेंगे, उसमें चैप्टर वाइज आपको टेस्ट मिलेंगे, उनको दे करके उनकी प्रॉपर एनालिसिस और जिन क्वेश्चंस में डाउट हो उनको आप चैट सेक्शन में पूछ सकते हो। ये तो बात हो गई टेस्ट की। बच्चों physics moonshot ऐप पर आप फ्रीली अपने डाउट पूछ सकते हो, उसमें जाके चैट सेक्शन में अपने डाउट को पोस्ट कर सकते हो, चाहे वो कमेंट का है चाहे वो आपको किसी क्वेश्चन का डाउट है, ठीक है, वो आप फ्रीली पूछ सकते हो। उसमें आप देखोगे कुछ एक चैप्टर्स भी स्लोली लोड हो रहे हैं, जैसे अभी तक उसमें electrostat, circular motion, projectile, linear motion, relative velocity, कई चैप्टर्स लोड हुए हैं वेरी वेरी नॉमिनल प्राइस पे। उसमें पूरा एक्सरसाइज भी है, उसमें वो सारा कंसेप्ट पूरा चैप्टर है, right from basics to the advance levels. तो बच्चों इसको प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो कीप स्टडिंग। और बच्चों लिख के बताओ जो नेक्स्ट वीडियो या नेक्स्ट टॉपिक आपको चाहिए वो कौन सा चाहिए। Keep studying, God bless you.